Hello everyone, welcome back to my channel Kanha Math Coaching. In this video we will discuss about new chapter perimeter and area. So let's start. What is perimeter? Perimeter is a sum of length of all sides of a figure. किसी भी फिगर की जो लेंथ दी हुई होती है, जितनी भी साइड्स होती हैं उन सब की जो लेंथ होती है उन सबको ऐड कर दिया जाए तो हम क्या फाइंड करते हैं, पैरामीटर फाइंड करते हैं। फॉर एग्जाम्पल एक ट्रायंगल है, ट्रायंगल में कितनी साइड्स होती हैं, how many sides in triangle? Three, three sides होती हैं और तीनों साइड्स का आप टोटल कर देते हैं तो आप क्या फाइंड करते हैं, पैरामीटर फाइंड करते हैं। और पैरामीटर हमेशा क्या होता है, किसी भी फिगर के बाहर की जो बाउंड्री होती है जब उसको फाइंड किया जाता है तो हम पैरामीटर फाइंड करते हैं, और अगर किसी भी फिगर के अंदर की बात की जाती है तब हम क्या फाइंड करते हैं, एरिया फाइंड करते हैं। ठीक है, तो first question is find the perimeter of given figure. आपको पैरामीटर फाइंड करना है, ये ट्रायंगल बनी हुई है, इसका पैरामीटर फाइंड करना है, तो पैरामीटर क्या होगा, Perimeter of this figure is equal to sum of length of all sides is equal to 7 centimeter plus 12 centimeter plus 14 centimeter is equal to कितना हो जाएगा ये 7 and 12 19, 19 and 14 कितना होगा 33 centimeter। ठीक है, Next come to the question number 2. Mister Khan plans to fence square garden. Mister Khan plan कर रहे हैं अपने स्क्वायर गार्डन को, जो गार्डन है उनका वो स्क्वायर शेप का है और उसको फेंस कराने की प्लानिंग कर रहे हैं। फेंस कराने का मतलब होता है जैसे हमारे पास एक गार्डन है, ठीक है, और हम उसके चारों तरफ जो है घेर करवाना चाहते हैं, कांटेदार कुछ लगवाना चाहते हैं, घेरा बनवाना चाहते हैं, तो उसे हम फेंस बोलते हैं। तो मिस्टर खान प्लान कर रहे हैं फेंस कराने का। Each side of garden measure 9 metre. जो गार्डन में कितनी, अब स्क्वायर शेप का है तो उसके कितनी साइड होंगी, 4 साइड होंगी, और एक साइड 9 मीटर है। स्क्वायर आपको पता है स्क्वायर की 4 की 4 साइड्स इक्वल होती है, अगर एक साइड 9 होगी तो बाकी की साइड्स भी क्या होंगी, 9 मीटर ही होंगी। तो एक साइड 9 मीटर है तो बाकी सभी भी क्या होंगी, 9 होंगी। Find how much fencing will be needed for his garden. तो उसके गार्डन के लिए उसको कितनी फेंसिंग की ज़रूरत है। अब उसको फेंसिंग करानी है और फेंसिंग हमेशा कहाँ होती है, बाहर के पोर्शन पर होती है, और बाहर अगर होगी तो it means हमें क्या फाइंड करना है, पैरामीटर फाइंड करना है। Side of garden is equal to 9 metre. Perimeter of garden, perimeter क्या होगा, गार्डन किस शेप का है, स्क्वायर शेप का है, तो इट मीन्स पैरामीटर किसका लगेगा, स्क्वायर गार्डन का लगेगा। Perimeter of square garden is equal to 4 multiply side is equal to 4 multiply side कितनी है, 9 metre. 4 multiply 9 36 metre. It means हमारे को कितनी नीड है फेंस कराने के लिए, गार्डन के लिए हमें फेंस कराना है तो हमें कितनी फेंसिंग की नीड होगी, 36 मीटर।
Thirty six metre fencing will be needed for his garden. Okay, I hope आपको समझ में आ गया होगा, क्योंकि इसमें हमें क्या करना है, स्क्वायर शेप का गार्डन है उसे हमें फेंस कराना है, और स्क्वायर की एक साइड अगर नाइन मीटर है तो बाकी सब भी नाइन होंगी। Why? Because all sides are equal in square. Square में सभी साइड्स क्या होती हैं, इक्वल होती हैं। Now come to the next question, question number third. Rahul runs around a rectangular park whose length and breadth are 15 metre and 8 metre. Rahul जो है वो एक रेक्टेंगल शेप का पार्क है, उसके चारों तरफ दौड़ता है, उसकी लेंथ 15 मीटर है और ब्रेड्थ 8 मीटर है। If he runs around the park 5 times, अगर वो पार्क में 5 टाइम्स यानी 5 बार एक दिन में चक्कर लगाता है, 5 बार, अगर एक बार लगाता है तो 15 मीटर और 8 मीटर है, अगर एक चक्कर लगाता है तो 15 मीटर 8 मीटर हो गया। अब 5 टाइम्स लगाता है, find the distance he runs every day, तो वो पूरे दिन में हर रोज़ जो है वो कितनी डिस्टेंस जो है कवर कर लेता है, कितना दौड़ लेता है, उसको आपको सेंटीमीटर में बताना है। तो पहले तो ये देखो कि राहुल ने, अ, रेक्टेंगल शेप की पार्क है, उसके चारों तरफ चक्कर लगाता है और उस रेक्टेंगल शेप की पार्क की लेंथ और ब्रेड्थ दी है। अगर वो 5 चक्कर लगाता है तो कितना होगा, पैरामीटर ऑफ रेक्टेंगल, रेक्टेंगल के, अब रेक्टेंगल शेप का है, रेक्टेंगल शेप का है तो उसके चारों तरफ चक्कर लगा रहा है, इट मीन्स पैरामीटर फाइंड करेंगे। Perimeter of rectangular park, perimeter of rectangular park is equal to क्या फॉर्मूला होता है, 2 मल्टीप्लाई लेंथ प्लस ब्रेड्थ, ये फॉर्मूला होता है रेक्टेंगल का पैरामीटर का, ठीक है। अब पैरामीटर ऑफ रेक्टेंगुलर पार्क आपको पता है 2 मल्टीप्लाई लेंथ कितनी दी हुई है, 15 मीटर, तो मैंने लेंथ की जगह पर क्या राइट कर दिया, 15 मीटर, प्लस में ब्रेड्थ कितनी दी हुई है, 8 मीटर, तो मैंने ब्रेड्थ की प्लेस पे क्या राइट कर दिया, 8 मीटर राइट कर दिया। अब हम इसको सोल्व करेंगे, 2 मल्टीप्लाई, पहले ब्रैकेट वाले को क्या कर लेंगे, सोल्व कर लेंगे, 15 एंड 8 कितने होते हैं, 23 मीटर। अब 23 मीटर की 2 से क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे, 46 मीटर। यहाँ पर बोला है राहुल जो है वो रेक्टेंगल शेप का जो पार्क है उसके चारों तरफ चक्कर लगाता है और वो जो रेक्टेंगल शेप का पार्क है उसकी लेंथ और ब्रेड्थ दी हुई है। आपको पता है रेक्टेंगल में क्या होती है, अपोजिट साइड्स इक्वल होती हैं, इसीलिए अगर एक साइड 15 है तो उसके सामने वाली साइड भी 15 होगी, अगर एक 8 है तो नेक्स्ट वाली जो उसके सामने होगी वो क्या होगी, 8 होगी। तो ये लेंथ हो गई और ये ब्रेड्थ हो गई। अगर वो 5 टाइम्स चक्कर लगाएगा तो कितना डिस्टेंस कवर करेगा, अभी 1 टाइम करता है फिर 46 metre, he runs around the park 5 times every day, every day वो रन करता है पार्क के चारों तरफ 5 टाइम्स एवरी डे। तो एक टाइम करता था तो 46 मीटर था, अब 5 टाइम करेगा तो 5 से आप इसकी क्या कर दोगे, मल्टीप्लाई कर दोगे।
230 मीटर, यानी वो टोटल कितनी डिस्टेंस कवर करता है, टोटल कितना रन करता है, पाँच बार चक्कर लगाता है तो 230 मीटर। अब इसको किसमें बनाना है, सेंटीमीटर में। One, how many centimetre in 1 metre, 100 centimetre. Then 230 metre में कितने सेंटीमीटर होंगे, 230 की 100 से क्या हो जाएगी, मल्टीप्लाई। 230 की 30 से मल्टी, अ, 100 से मल्टीप्लाई करोगे तो 23,000 सेंटीमीटर, ठीक है। वन टाइम उसने जब चक्कर लगाया तो 46 मीटर आया, बट वो रन कर रहा है पार्क के चारों तरफ 5 टाइम्स एवरी डे तो 230 metre. Now come to the question number fourth. Radhika wants to decorate the edges of square photo frame using a colour tape. Radhika जो है वो क्या करती है, ये जो फोटो फ्रेम है इसको क्या कर रही है, इसकी जो एजिज हैं, एजिज ये होती हैं, साइड्स को ही क्या बोलते हैं, एजिज बोलते हैं। राधिका चाहती है डेकोरेट करना edges of square photo frame. ये जो स्क्वायर शेप का फोटो फ्रेम है ना, इसकी एजिज को क्या करना चाहती है, डेकोरेट करना चाहती है कलर टेप से, मीन्स टेप लगाना चाहती है इसके चारों तरफ। If she has a 1 metre long tape, उसके पास टेप कितनी है, 1 मीटर। अब लगानी कहाँ है, इसके चारों तरफ लगानी है। उसके पास टेप 1 मीटर है, क्या पता टेप उसके पास एक्स्ट्रा है, क्या पता टेप उसके पास कम है। Then how much more tape will she require, तो उसको और कितनी ज़्यादा, मोर टेप का मतलब उसको और कितनी टेप की और नीड होगी, और कितनी ज़्यादा टेप की नीड है, इसके मतलब उसके पास अभी कम है, पूरी तो नहीं है इसके लगाने के लिए, अभी उसको और टेप की भी ज़रूरत है, तो कितनी और ज़रूरत है। तो अब हमें टेप लगानी कहाँ है, इसके चारों तरफ लगानी है। It means हमें क्या फाइंड करना पड़ेगा, पहले इस फोटो फ्रेम का हमें क्या फाइंड करना पड़ेगा, पैरामीटर फाइंड करना पड़ेगा, क्योंकि जो फोटो फ्रेम है वो उसके चारों तरफ उसकी एजेस पे लगानी है ना हमको कलर टेप, और अगर उसकी एजेस पे हमें लगानी है तो एजेस तो बाहर होती हैं, और बाहर का फाइंड करते हैं तो क्या, अगर बाहर की पोर्शन को फाइंड किया जाएगा तो it means we will find perimeter. तो अब ये किस शेप का है फोटो फ्रेम, स्क्वायर शेप का है, तो पहले आप पैरामीटर निकालोगे, perimeter of photo frame, perimeter of photo frame. Photo frame किस शेप का है, स्क्वायर शेप का है। तो अब पैरामीटर क्या होता है स्क्वायर का, 4 मल्टीप्लाई में side, sides, side of photo frame. Photo frame की साइड क्या है, अगर एक साइड 26 है तो दूसरी भी 26, ये भी 26, ये भी 26, तो एक साइड आप राइट कर दो 26 सेंटीमीटर। साइड क्या है फोटो फ्रेम की, 26 सेंटीमीटर। तो पैरामीटर क्या आ जाएगा, 26 मल्टीप्लाई में 4, 104 सेंटीमीटर। ठीक है, ये क्या आया? अब हमें ये पता लग गया कि इस फ्रेम, जो फ्रेम है इसकी जो एजेस हैं इस पर कलर टेप लगानी है, तो हमें ये पता लग गया कि कितने हमारे को नीड है, 104 सेंटीमीटर, 104 सेंटीमीटर की नीड है हमारे को। बट यहाँ पर टेप मीटर में दी हुई है, इसलिए हम पहले मीटर को किसमें फाइंड करेंगे, सेंटीमीटर में। 1 metre is equal to 100 centimetre, है ना। Radhika has tape is equal to, Radhika के पास टेप कितनी है, 100 सेंटीमीटर। राधिका के पास टेप कितनी है, 100 सेंटीमीटर। बट हमें चाहिए कितनी है, 104 सेंटीमीटर चाहिए, लेकिन है कितनी, 100। इट मीन्स 4 सेंटीमीटर राधिका को और चाहिए। तो Radhika need 4 centimetre tape. Radhika को कितने सेंटीमीटर टेप की ज़रूरत है, Radhika need 4 centimetre tape to decorate the photo frame, decorate the edges of photo frame. ठीक है, राधिका को और कितनी की ज़रूरत है, Radhika need, Radhika need 4 centimetre tape to decorate the edges of photo frame.